दोस्तों मार्केट में Redmi Note 11 Pro Series लांच हो चुका है इससे पहले Redmi Note 10 Pro Series लांच हुआ था और काफी कमाल का फोन था और मार्केट में भी काफी क्रेज रहा Redmi Note 10 Pro Series का लेकिन अब इसका सक्सेसर भी लांच हो चुका है Redmi Note 11 Pro और Redmi Note 11 Pro Plus इस बार Max की जगा प्लस आया है और इन दोनों फोन के features एक दूसरे से काफी मिलते जुलते हैं और इन दोनों फोन के बीच कुछ major differences भी है और इन दोनों फोन को जिस प्राइस पे लांच किया गया है क्या उस प्राइस पे हमें बाई करना चाहिए या नहीं इन सब पर बात करेंगे इस वीडियो में, तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब जरूर किजिए, ताकि एक केकी फैमिली हम जल्दी से कम्प्लीट कर लें. दोस्तों सबसे पहले बात करें इन दोनों फोन के मेजर डिफरेंस की, तो सबसे बड़ा डिफरेंस जो है इन दोनों फोन की बीच, रेड्मी नॉट 11 प्रो 4G फोन है, और रेड्मी नॉट 11 प्रो प्लस 5G फोन है, और साथ 5G बैंड के साथ आता है, इसके अलावा दोनों फ Mediatek Helio G96 के साथ आता है और Redmi Note 11 Pro Plus Snapdragon 695 जो के लेटेस्ट प्रोसेसर है और इस प्रोसेसर को 700 स्रीस से बैटर कहा जाता है जैसे 750, 732 इन सब से इसके अलावा कैमरे की बात करें तो दोनों ही फोन में 108MP का मेन कैमरा दिया गया है और 8MP का अल्टरा वाइड और 2MP का माइक्रो इसके अलावा 2MP का डिप कैमरा दिया गया है सिर्फ Redmi Note 11 Pro में वैसे भी यह 2MP के कैमरा दे या ने दे कुछ फर्क नहीं पड़ता कमपनी नहीं दो यह तो बैटर है और दोनों फोन में 16MP का सिल्फी कैमरा दिया गया है वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो दोनों फोन के कैमरे से आप 1080p में 30fps पर भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो इसके बाद डिस्पले की बात करें तो दोनों ही फोन का डिस्पले सेम है 6.67 इंज की और सूपर एमुलेट डिस्पले दी गई है 120 हर्ट्स रिफ्रेश रेट के साथ और यह चीज इन्होंने रेड्मी नोट 10 प्रो सिरीज में शुरू की थी और अभी भी बाकी है यह बह इंज स स्बमिघ्ञेट्स की तो दोनों ही फोन में आपको उत्वल बेंडेट चीश्पीप रायट्निस मिल जाती और दोनों ही फोन में गुरिला ग्लास पाइब की प्रोटेक्शन दी गाई है फ्रंट में बैक में भी अगलास है लेकिन वह कौन सा गलाज दिया गया है यह थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग ये करते हैं अपने फोन में बट जो भी फीचर्स दिये गए हैं इन दोनों फोन में काफी कमाल के लग रहे हैं इसके अलाव है 5000 एमेच की बैटरी मिल जाती है दोनों फोन में 67 वाट के फास्ट चार्जर के साथ यह चीज भी मुझे बहुत अच रहन दिया गया है और UFS 2.2 की स्टोरेज इसके बाद चलते हैं सीधे प्राइस की तरफ इसके बाद बात करेंगे कि इस प्राइस पर हमें लेना चाहिए या नहीं तो रेड्मी नॉट 11 प्रो दो वेरियंट में लॉंच किया गया है 6128 GB वाले वेरियंट का प्राइस है 18,000 रुपे और 8128 GB वाले वेरियंट का प्राइस है 20,000 रुपे और रेड्मी नॉट 11 प्रो प्लस की बात करें तो ये तीन वेरियंट में लॉंच किया गया है 6128 GB वाले वेरियंट का प्राइस है 20,000 रुपे और 8128 GB वाले वेरियंट का प्राइस है 23,000 रुपे और 8256 GB वाल अपनी बात करूं, तो जिस price पे हम सोच रहे थे, यह launch होगा 20,000 रुपे के नीचे, उस पे तो यह launch हुआ नहीं, और मुझे इसका price जो है वो थोड़ा सा ज्यादा लगा, Redmi Note 11 Pro की जो price है, वो 16,000 रुपे या 16,500 रुपे होने चाहिए थी, 6,128 GB वाले variant का, और 8,128 GB वाले variant का price जो है, वो 18,000 रुपे होना चाहिए, और Redmi Note 11 Pro Plus के base variant की price जो है, वो 19,000 रुपे या 19,500 रुपे होने चाहिए, और 8,128 GB वाले variant का price जो है, वो 21,000 रुपे होने चाहिए, और जो higher variant है, 8,256 GB वाले variant, उसकी price जो है, वो 30,000 रुपे होनी चाहिए, अगर बात करें इस price पे phone को buy करना चाहिए या नहीं, तो phone में features तो काफी अच्छे दिये गए हैं, बट ये 2-3,000 रुपे और कम होता, तो value for money phone हो जाता, इन्होंने दिमाग काफी अच्छा लगाया, 20-25,000 के range में बहुत कम phone है, जिसमें ये सारे features मिलते हो, और शायद नहीं भी हो कोई phone जिसमें ये सारे features हो, इसलिए इन्होंने under 20 के बजाए 20-25,000 के range में आ गए, उमीद करते हैं कि जो भी इसका price है, उसी price पे ये phone टिका रहे, कहीं ऐसा नहों, Redmi Note 10 Pro सिरीज की तरह 5-500 रुपे, 5-500 रुपे बढ़ता जाए, Anyway, इस price range में भी आप इस phone को consider कर सकते हो, लेकिन आपको जल्दी नहीं करना है, पहले phone को launch हो जाने दो, और आप review वगरे देख लो, camera वगरे देख लो, इस phone का कैसा है, उसके बाद ही आप इस phone को buy करना, और हाँ, अच्छे YouTuber की वीडियो देखना, मतलब जो bad वीडियो नहीं आप इस वीडियों.